Hello aspirants, welcome to Unlock GS Academy. Unlock World Affair series में 11 नवंबर से 20 नवंबर 2022 के बीच में घटित हुए वैश्विक घटनाक्रमों के बारे में हम ऑलरेडी Discussion कर चुके हैं, लेकिन इसी टाइम फ्रेम में कुछ इंपॉर्टेंट समिट आयोजित हुए, जिनमें से तीन इंपॉर्टेंट समिट तो साउथ ईस्ट एशिया में ही आयोजित हुए, जिनमें से एक था G 20 का समिट जो कि इंडोनेशिया में आयोजित हुआ, साथ ही APEC का summit, Asia Pacific economic cooperation का समिट जो कि थाईलैंड में आयोजित हुआ, साथ ही तीसरा समिट जो कि ASEAN का समिट था जो कि कंबोडिया में आयोजित हुआ इस बार। और उसके अलावा COP 27 की मीटिंग हुई शर्म अल शेख इजिप्ट में, और FIFA वर्ल्ड कप जो कि कतर में आयोजित हुआ, जो कि अभी भी कंटिन्यू चल रहा है। इसलिए इन इंपॉर्टेंट समिट के लिए, इन इंपॉर्टेंट इवेंट्स के लिए ये पार्ट टू बनाया गया ताकि इनके बारे में इंपॉर्टेंट Discussion किया जा सके, क्योंकि आने वाले एक साल तक जो भी एग्जाम होंगे, चाहे वो UPSC के हों, किसी पब-, पब्लिक सर्विस के State PCS के हों, उनमें इन पर्टिकुलर समिट से जो आउटकम निकले, इनमें जो चर्चा हो, उनसे क्वेश्चन बनने के बहुत सारे चांसेस होते हैं। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं। साउथ ईस्ट एशिया में जो तीन इंपॉर्टेंट समिट हुए उनमें से एक समिट हुआ इंडोनेशिया में। ये इंडोनेशिया की आप लोकेशन देख सकते हैं। इंडोनेशिया में जो समिट हुआ वो हुआ G 20 का समिट। एक समिट हुआ थाईलैंड बैंकॉक में, ये बैंकॉक की आप लोकेशन देखते हैं, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक। ये समिट हुआ था APEC का समिट। और तीसरा जो समिट हुआ था वो हुआ था कंबोडिया की राजधानी फ्नोम पेन्ह में। ये कंबोडिया की राजधानी आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो समिट हुआ वो हुआ था ASEAN का समिट। इस तरह से तीन इंपॉर्टेंट समिट तो साउथ ईस्ट एशिया में ही आयोजित हुए थे। ASEAN के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो ASEAN का पूरा नाम है association of South East Asian nation, दक्षिण पूर्वी एशिया के कुछ र-, देशों का संगठन है ये। कितने देशों का संगठन है? दस देशों का संगठन है। ASEAN की स्थापना हुई थी 1967 में। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक। बैंकॉक में बैंकॉक डिक्लेरेशन साइन हुआ, बैंकॉक डिक्लेरेशन, और इसके तहत 1967 में पांच देशों ने ASEAN की स्थापना की। कौन-कौन से पांच देश थे? थाईलैंड, मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर और फिलीपींस। इन पांच देशों के द्वारा ये समिट शुरू हुआ था, जिसका कार, जिसका विजन था one vision, one vision, one identity, one community, एक दृष्टि, एक पहचान, एक समुदाय। ये मोटो के साथ ASEAN की स्थापना हुई। 8 अगस्त को हर साल ASEAN डे मनाया जाता है, 8 अगस्त को। इनका जो सेक्रेटरीट है वो है इंडोनेशिया के जकार्ता में, इस पर्टिकुलर रीजन में जकार्ता यहाँ पर है, यहाँ पर इनका सेक्रेटरीट है ASEAN का। और इन पांच देशों के बाद, बाद में पांच देश और जुड़े, उनमें से एक था ब्रुनेई। ब्रुनेई जुड़ा था 1984 में। उसके बाद जो देश जुड़े वो थे वियतनाम 1995 में। उसके बाद म्यांमार और लाओस, ये दो देश और जुड़े, ये जुड़े थे 1997 में।
फाइनली जो लास्ट देश था जो आसियान में जुड़ा था वो था कंबोडिया, जहाँ पर ये समिट अभी हो रहा है आसियान का 2022 का, ये कंबोडिया। कंबोडिया जुड़ा था 1999 में। आसियान देशों ने उन्नीस सौ पचानवे में 1995 में साउथ ईस्ट एशिया को न्यूक्लियर फ्री करने की डील की कि साउथ ईस्ट एशिया को हम न्यूक्लियर फ्री रखेंगे, न्यूक्लियर जोन नहीं बनाएँगे। साथ ही इन्होंने 1997 में आसियान विजन 2020 निकाला और 2008 में आसियान का चार्टर निकाला गया 2008 में आसियान चार्टर, जो कि लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट की तरह था। आसियान की अगर हम बात करें तो आसियान इस समय काफ़ी बड़ा ग्रुप है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड पॉलिटिक्स में। उसका कारण है कि अगर आप देखें तो आसियान में लगभग दुनिया की साढ़े आठ प्रतिशत आबादी पॉपुलेशन यहाँ पर रहती है और सेवन्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, जिसको माना जाता है कि 2050 तक ये फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी हो जाएगी, अभी सेवन्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। साथ ही थर्ड लार्जेस्ट लेबर फोर्स है यहाँ पर आसियान देशों में, थर्ड लार्जेस्ट लेबर फोर्स सबसे ज़्यादा तीसरे नंबर पे, सबसे ज़्यादा चाइना में है, सेकंड पे इंडिया है, थर्ड लार्जेस्ट लेबर फोर्स है वो आसियान देशों में है और साथ ही फोर्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्ट रीजन है ये दुनिया का आसियान, चौथा सबसे बड़ा एक्सपोर्ट रीजन है पूरी दुनिया का। सात परसेंट दुनिया का जो एक्सपोर्ट होता है वो आसियान देशों से होता है, इसलिए आसियान की अपने आप में महत्वपूर्ण भूमिका है। ये समिट शुरू हुआ कंबोडिया में। कंबोडिया की अगर हम लोकेशन देखें तो कंबोडिया की बाउंड्री लगती है थाईलैंड से, इधर लाओस से, वियतनाम से। मेकोंग रिवर कंबोडिया में एंटर करती है लाओस से, जो थाईलैंड और लाओस की सीमा बनाते हुए, और फिर फाइनली लाओस से कंबोडिया में एंटर करती है। और फिनोम पेन ने, जो कि कंबोडिया की राजधानी है, जहाँ पर ये समिट आयोजित हो रहा था, इसके किनारे पे ही है फिनोम पेन सिटी। इससे निकलते हुए ये वियतनाम में जाती है, मेकोंग डेल्टा बनाती है और फिर साउथ चाइना सी में गिर जाती है। गल्फ ऑफ थाईलैंड के किनारे पे ही है और यहीं पर कार्डामोम माउंटेन्स को आप देख सकते हैं, जो कि वेस्टर्न साइड में है कंबोडिया के। यहीं पे ये वाला रीजन है अंकोर वाट वाला रीजन, अंकोर वाट टेम्पल वाला रीजन, और ये है टोनले सेप लेक, जहाँ पे Siam river, Siem Reap river आके गिरती है। South East Asia leaders kick off ASEAN summit in Cambodia. Cambodia में समिट शुरू हुआ। समिट शुरू होने के बाद 40 और फोर्टी फर्स्ट, चालीस और इकतालीसवां समिट था ये, जो कि 10 से 13 नवंबर तक चला, जिसमें यूक्रेन रशिया मुद्दे पे बात हुई, एनर्जी क्राइसिस पे बात हुई, फूड क्राइसिस पे बात हुई, साथ ही बात हुई यूएस चाइना और जो ताइवान का रिलेशन अभी चल रहे हैं उसको लेके, साउथ चाइना सी का जो मैटर है उसको लेके बात हुई, म्यांमार क्राइसिस जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आसियान के लिए, क्योंकि म्यांमार आसियान का एक सदस्य देश है, उसमें म्यांमार में जो क्राइसिस चल रहा है अभी आर्मी के द्वारा, आर्मी का शासन है वहाँ पर, उसके बारे में बहुत Discussion हुआ।
इसी के तहत एक और इम्पोर्टेंट जो डेवलपमेंट हुआ वो हुआ कि आसियान देशों ने एग्री किया in principle to admit East Timor as eleventh member. ASEAN में ऑलरेडी दस सदस्य देश हैं जिनके बारे में हम चर्चा कर चुके हैं, लेकिन ग्यारहवें सदस्य देश के रूप में ईस्ट तिमोर को चुना गया। ईस्ट तिमोर की अगर आप लोकेशन देखें तो ये ईस्ट तिमोर की लोकेशन यहाँ पर है। ये एक आइलैंड है जिस पर आधा आइलैंड इंडोनेशिया में आता है और ये फाइनली जो आइलैंड है, आधा आइलैंड, ये तो ईस्ट तिमोर देश है जिसकी राजधानी है दिल्ली। अगर ढंग से देखें हम तो ये ईस्ट तिमोर है यहाँ पर, ये इंडोनेशिया मैंने बताया आपको, हाफ आइलैंड इंडोनेशिया के पास है। ये ये वाला भी रीजन ईस्ट तिमोर का ही है और यहीं पर नीचे तिमोर सी है, क्योंकि तिमोर सी ऑस्ट्रेलिया इसको ईस्ट तिमोर से अलग करता है। ये वाला रीजन ईस्ट तिमोर तिमोर सी है और ये इंडोनेशिया आप देख सकते हैं। ये वेटर स्टेट है इंडोनेशिया के वेटर और ईस्ट तिमोर के बीच में। ग्यारहवें मेंबर के रूप में ईस्ट तिमोर को इन प्रिंसिपली एग्री किया है आसियान देशों ने। अभी फुल फ्लैश मेंबर नहीं बनाया गया है, लेटर फुल मेंबर बनाया जाएगा। अभी एज एन ऑब्जर्वर एडमिट किया है ईस्ट तिमोर को। नेक्स्ट जो न्यूज है इसी पर्टिकुलर समिट थी वो थी म्यांमार को लेके कि म्यांमार में पीस को लेके आसियान लीडर्स ने कॉल दिया कि टाइमलाइन होनी चाहिए एक, म्यांमार में पीस एस्टेब्लिश करनी है जल्दी से जल्दी। म्यांमार की अगर आप लोकेशन देखें तो ये म्यांमार की लोकेशन है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर म्यांमार के बीच में से निकलती है। ये शान प्लेटू वाला रीजन है म्यांमार के ईस्ट में और ये म्यांमार की राजधानी है नायपितो। यहीं पर आप रंगून देख सकते हैं इरावती नदी के डेल्टा पे, ये इरावती नदी है, इरावती रिवर है। और थर्टी नाइन जो फोर्टी, उनतालीसवां और चालीसवां जो आसियान का समिट हुआ था जो कि ब्रुनेई में हुआ था 2021 में। अभी जो समिट है वो है चालीसवां इकतालीसवां, फोर्टी फोर्टी फर्स्ट समिट जो कि कंबोडिया में हो रहा है। इस ब्रुनेई समिट में फाइव पॉइंट कंसेंसस की बात की गई थी। फाइव पॉइंट कंसेंसस, पांच पॉइंट बनाए गए थे म्यांमार में पीस लाने के लिए, म्यांमार में पीस एस्टेब्लिश करने के लिए। उन फाइव पॉइंट कंसेंसस की बात की गई और इसमें आसियान समिट में कहा गया कि म्यांमार में पीस लाने के लिए इनको हमें टाइमलाइन तरीके से शुरू करना पड़ेगा। अगर हम म्यांमार के देखें तो फरवरी 2021 में मिलिट्री ने कू किया था म्यांमार में। उसके बाद से जो डेटा निकल के सामने आता है कि इस कन्फ्लिक्ट में हर महीने हजारों लोगों की मौत हो रही है। और ये आंकड़ा अगर यूएन के शब्दों में कहें, ह्यूमन राइट काउंसिल ने भी कहा है कि म्यांमार में जो वायलेंस बढ़ रही है वो बैड से वर्स हो चुकी है और होरिफिक होरिफिक हो चुकी है। बहुत ही भयावह रूप से ये वायलेंस बढ़ रही है। आर्मी के द्वारा डिसेंट को, डेमोन्स्ट्रेशन को, इनको ख़त्म किया जा रहा है और सीरियसली ये काफ़ी सीरियस मुद्दा है। आसियान के द्वारा जो फाइव पॉइंट कंसेंसस दिया गया पॉलिटिकल क्राइसिस म्यांमार के लिए वो था, ये सबसे पहला जो था कि हर तरीके सबसे पहले तो वायलेंस को खत्म किया जाए, immediate cessation of violence in Myanmar and all parties shall exercise utmost restraint, जिसमें केवल ना केवल आर्मी, वहाँ पे जो विद्रोही जिनको आर्मी टेररिस्ट बोलती है, जो कि म्यांमार की डेमोक्रेसी के समर्थक बोलते हैं अपने आप को कि हम आर्मी को हटा के डेमोक्रेसी को लाना चाह रहे हैं, उन सबसे ये आग्रह था कि वो पहले सबसे पहले वायलेंस को खत्म करें। दूसरा था कि कंस्ट्रक्टिव डायलॉग होना चाहिए सभी पार्टीज के बीच में।
ताकि एक पीसफुल सॉल्यूशन निकाला जाके जा सके लोगों के हितों में। और तीसरा था एक स्पेशल एनवॉय जो कि आसियान चेयर का होगा और ये मेडिटेशन जो बीच में मध्यस्थता करने का काम करेंगे डायलॉग प्रोसेस में, ये आसियान का एक स्पेशल एनवॉय को अपॉइंट किया जाएगा जो कि सेक्रेटरी जनरल ऑफ आसियान के साथ असिस्टेंट मिलेगा उन्हें। साथ ही था कि ASEAN shall provide humanitarian assistance through the AHS centre, कि आसियान देश जो है ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देंगे, मानवता सहयोग देंगे म्यांमार को। और लास्ट फाइनली जो था कि the special envoy and delegation shall visit Myanmar to meet with all parties concern, ये जो स्पेशल एनवॉय है और जो डेलीगेशन है ये म्यांमार में विजिट करेंगे ताकि सारी पार्टीज से मिल सके, उनका फीडबैक ले सके और फाइनली किसी तरह से पीस प्रोसेस को शुरू किया जा सके। ये 5 पॉइंट कंसेंसस था जो आसियान देशों के द्वारा म्यांमार के पॉलिटिकल क्राइसिस के लिए निकाला गया था। भारत की तरफ से बयान आया, भारत की तरफ से कहा गया कि we support ASEAN 5 point consensus on Myanmar. जो म्यांमार वायलेंस हो रही है उसके लिए भारत ने सपोर्ट किया है कि आसियान के 5 पॉइंट कंसेंसस को हम सपोर्ट करते हैं और हम उसी के साथ हैं। इसी के साथ जो बाइडन जो कि यूएसए के राष्ट्रपति हैं ये भी कंबोडिया पहुंचे, क्योंकि आसियान प्लस 8 देशों का जो ईस्ट एशिया समिट होता है, ईस्ट एशिया समिट, उन 8 देशों में यूएसए भी है, जो बाइडन उसमें चाइना भी है, तो शी जिनपिंग भी पहुंचे। तो जो बाइडन और शी जिनपिंग की यहाँ पर मुलाकात भी होने वाली थी। साथ ही जो बाइडन ने उसी समय नॉर्थ कोरिया को लेके जो एलाइज कंट्रीज हैं, एशियन एलाइज कंट्रीज हैं, जिसमें साउथ कोरिया हो गया, जापान हो गया, इनके साथ भी Discussion किया। नॉर्थ कोरिया के द्वारा जो एग्रेसिव रूप से अभी घटनाक्रम देखने को मिल रहा है, किसी तरह से मिसाइल मारी जा रही है। और ये ईस्ट एशिया समिट इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि जो बाइडन से पहले जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे Donald Trump, mister Donald Trump, इन्होंने एक भी ईस्ट एशिया समिट को अटेंड नहीं किया था, चाहे जो भी कारण रहे हो। लेकिन उसके बाद अब डोनाल्ड ट्रंप, और अब जब कोरोना का थ्रेट नहीं है और वर्चुअली ना होके ये मीटिंग जब मैन टू मैन फिजिकली हो रही है, तो ऐसे में इनको अटेंड करना जरूरी था। और जो बाइडन इस ईस्ट एशिया समिट को अटेंड करने के लिए पहुंचे। और साथ ही इन्होंने साउथ कोरिया जापान के साथ भी मीटिंग की, जिसके बारे में हम चर्चा कर चुके हैं, ताकि ट्राइलेटरल जो सिक्योरिटी कोऑपरेशन है इसको बढ़ाया जा सके तीनों देशों का, साउथ कोरिया, जापान, ताकि नॉर्थ कोरिया और चाइना से जो खतरा है ताइवान को लेके भी और साउथ कोरिया को लेके, जापान को लेके भी, उसको डील किया जा सके। इसी पर्टिकुलर समय में नाइनटीन्थ आसियान इंडिया समिट हुआ, जिसके लिए हमारे जो भारत के वाइस प्रेसिडेंट हैं श्री जगदीप धनखड़, ये कंबोडिया पहुंचते हैं 2 दिन की विजिट पे, 11 से 13 नवंबर की विजिट पे ये कंबोडिया पहुंचे। नाइनटीन्थ उन्नीसवें आसियान इंडिया कम्युनिटी समिट के लिए, जो कि 12 नवंबर को आयोजित हुआ। और इस समिट को इसलिए भी इंपॉर्टेंट माना जाता है क्योंकि आसियान इंडिया रिलेशन को 30 साल हो चुके हैं 2022 में। अगर साथ ही बात करें आसियान और इंडिया की, तो आसियान से इंडिया का जो 1992 में सबसे पहली बार सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर बना था, इंडिया आसियान का सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर बना। उसके बाद 1996 में डायलॉग पार्टनर बना इंडिया आसियान का डायलॉग पार्टनर। और ये मेनली फॉरेन मिनिस्ट्री लेवल पे होता था, जब फॉरेन मिनिस्ट्री की मीटिंग होती थी। 2002 में जाके इसको समिट लेवल पे आयोजित किया गया, जिसमें लीडर ऑफ द स्टेट भी आने लगे और समिट लेवल पे इसको ले जाया गया 2002 में। 2012 में 2012 में न्यू दिल्ली में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में बदला गया इस रिलेशन को, आसियान इंडिया रिलेशन को 2012 में, और 10 साल में इसको भी 2022 में इसको 10 साल हो चुके हैं। और आसिया इंडिया फ्रेंडशिप को 30 साल हो चुके हैं उन्नीस सौ बानवे से अभी तक लेकर, अगर देखा जाए तो। आसियान इंडिया का जो समिट होता है, इसमें एक इंपॉर्टेंट मीटिंग होती है, वो होती है आज एक आसियान मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस होती है और एक होती है special officer, senior special officer level meeting. साथ ही तीन जो फंड है इंपॉर्टेंट फंड, जिनकी अगर हम चर्चा करें जो कि इंपॉर्टेंट है आसियान इंडिया रिलेशन में, एक है ASEAN India cooperation, ASEAN India cooperation fund, दूसरा है आसियान इंडिया ग्रीन फंड और तीसरा है ASEAN India science and technology development fund. साथ ही हम बात करें यहाँ पर दिल्ली डायलॉग की, तो दिल्ली डायलॉग जो मेनली इंडिया होस्ट करता है एनुअली, ये हर साल होता है दिल्ली डायलॉग, और ये इंडिया आसियान के रिलेशंस के लिए है, जिसमें मेनली ट्रैक 1.5 डिप्लोमेसी का यूज करके मैकेनिज्म को शुरू कर किया जाता है, जिसमें थिंक टैंक्स होते हैं, एकेडमिशियंस होते हैं, सोशल सोसाइटी के लोग होते हैं, गवर्नमेंट के कुछ लोग होते हैं, जो कि इस पर Discussion करते हैं कि आसियान इंडिया रिलेशंस को किस तरफ लेके जाना है। इलेवंथ ये समिट हुआ था 2019 में और ट्वेल्थ जो समिट हुआ फाइनली कोविड के कारण जो रोक दिया गया था कि 2022 जून में हुआ, आयोजित हुआ था। साथ ही बात करें आसियान इंडिया ट्रेड की, तो आसियान और इंडिया का जो ट्रेड होता है वो अभी अगर माना जाए तो लगभग 100 बिलियन डॉलर के आसपास है, 100 बिलियन डॉलर। और ये जो ट्रेड होता है इसमें सबसे ज़्यादा जो ट्रेड होता है वो पांच देशों के साथ होता है। एक है इंडोनेशिया, दूसरा है सिंगापुर, तीसरा है मलेशिया और फोर्थ है वियतनाम, फिफ्थ है थाईलैंड। इन पांच देशों के साथ सबसे ज़्यादा हमारा ट्रेड होता है इंडिया का। साथ ही बात करें आसियान इंडिया इकोनॉमिक फोरम में, तो ASEAN economic minister India, AEM India, ASEAN economic ministers India, ये मीटिंग होती है हर साल, जिसको कॉमर्स मिनिस्टर ज्वाइन करते हैं भारत की तरफ से, कॉमर्स मिनिस्टर ना कि फाइनेंस मिनिस्टर। और ये इस मीटिंग का काम होता है मेनली जो एग्रीमेंट है आसियान इंडिया के इकोनॉमिक सेंस में उनको रिव्यू करना, जिसमें से एक है ASEAN India ASEAN India agreement, ASEAN India trade agreement on goods, दूसरा है ASEAN India trade agreement on service. Goods वाला जो एग्रीमेंट है ये 2009 2010 में शुरू हुआ था और फाइनली 2014 से शुरू हुआ सर्विस वाला एग्रीमेंट, जो कि 2018 में जाके फोर्स में आया। इनका रिव्यू करने का काम होता है ASEAN economic minister India AEM India forum का। साथ ही अगर हम देखें तो जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का दर्जा दिया गया था 2012 में इंडिया को, उसको बढ़ा के अब कॉम्प्रहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के रूप में बदल दिया गया है। ASEAN elevate ties to comprehensive strategic partnership. तो 2022 से जो कि आसियान ने ऑलरेडी चाइना को स्ट्रेटेजिक कॉम्प्रहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का दर्जा दिया हुआ है, साथ ही ऑस्ट्रेलिया को, इन दोनों को ये दर्जा मिला था 2021 में और 2022 में भारत को कॉम्प्रहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनर का दर्जा दिया जा चुका है आसियान के द्वारा। साथ ही Jagdeep Dhankhar seventeen East Asia summit में भी शरीक हुए। ईस्ट एशिया समिट की अगर हम बात करें, ईस्ट एशिया समिट शुरुआत हुई थी east Asia East Asia summit की 2005 से। 2005 से ये शुरुआत हुई लीडर्स लेवल पे और इसमें मेनली आसियान के 10 देश, 10 मेंबर स्टेट्स ऑफ आसियान और प्लस 8 कंट्रीज। अब वो 8 कंट्रीज कौन सी हैं? Russia, USA, Australia, New Zealand, Japan, South Korea और चाइना और इंडिया। ये 8 कंट्री और 10 देश आसियान के, ये 18 देश मिलके ईस्ट एशिया समिट में शरीक होते हैं हर साल। और ईस्ट एशिया समिट ये जो अभी हुआ था ये था सेवनटीन्थ, सत्रहवां ये समिट था इस तरह का, जिसमें फ्री इंडो पैसिफिक की बात की गई कि इंडो पैसिफिक को फ्री रखा जाए। साथ ही फ्रीडम ऑफ नेविगेशन पे जोर दिया गया, ओवर फ्लाइट पे जोर दिया, फ्रीडम ऑफ ओवर फ्लाइट होनी चाहिए। साथ ही इंडिया की तरफ से कहा गया कि इंडिया सपोर्ट करता है ASEAN centrality in Indo Pacific region. Vice president Shri Jagdeep Dhankhar ने अपने बयान में कहा कि इंडिया हर तरह से आसियान को सेंट्रल में मानता है, इंडो पैसिफिक के सेंटर में, इस सेंट्रलिटी में आसियान को रखता है। साथ ही इन्होंने आसियान में कनेक्टिविटी बढ़ाने की बात की। इनकी चर्चा हुई कंबोडिया के किंग हैं जो प्राइम मिनिस्टर हैं और जो प्रेसिडेंट हैं सीनेट के, उनके साथ भी इनका Discussion हुआ। वियतनाम के प्रेसिडेंट के साथ इनका Discussion हुआ और इकोनॉमिक पॉलिटिकल सिक्योरिटी चैलेंजेस को डिस्कस किया गया। साथ ही स्ट्रेटेजिक डायलॉग पे बात हुई। इसके अलावा अगर हम एक चीज़ और देखें ईस्ट एशिया समिट की, तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया के द्वारा फिफ्थ जो ईस्ट एशिया समिट कॉन्फ्रेंस हुई थी मैरीटाइम सिक्योरिटी कॉपरेशन पे, वो अभी 2021 में ही समाप्त हुई। उसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा जो फोर्टीन्थ ईस्ट एशिया समिट था जो कि 2019 में हुआ था, इसमें एक इनिशिएटिव शुरू किया गया है जिसको कहा गया Indo Pacific Ocean Initiative IPOI, जिसमें कहा गया था कि safe, secure, stable, prosperous, sustainable maritime, mainly maritime domain की बात की गई थी कि जो मेरीटाइम डोमेन है इसको सेफ रखना है, हमको सिक्योर रखना है, स्टेबल रखना है ताकि किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो। साथ ही इन्होंने मेरीटाइम इकोलॉजी, मेरीटाइम की security, resources, capacity building, maritime को शेयर करने को लेके, उसके अलावा जो डिजास्टर रिस्क रिडक्शन है उसके ऊपर बात की, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पे बात की, साथ ही कोऑपरेशन को लेके, उसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन को लेके, एनर्जी और फूड सिक्योरिटी को लेके ये समिट का शुरू किया गया था, इंडो पैसिफिक ओशियन इनिशिएटिव। और 2021 में जो मीटिंग हुई थी 16 ईस्ट एशिया समिट की, वो ब्रुनेई ने होस्ट की थी, जो कि मेनली वर्चुअल समिट हुआ था बिकॉज ऑफ कोविड। और फाइनली ये 2022 में सेवनटीन्थ समिट हुआ है ईस्ट एशिया समिट का। इसके अलावा एक चीज़ और हम देखें तो आसियान इंडिया का जो रिलेशन है उसमें आसियान इंडिया का जो एफ टी ए गुड्स में है 2010 में शुरू हुआ, जिसमें लगभग अब सौ, सौ बिलियन डॉलर के आसपास हम बिजनेस करते हैं। जो कोऑपरेशन होता है आसियान इंडिया का वो मेनली पांच चीज़ों पे होता है। एक है मेरीटाइम सिक्योरिटी, मेरीटाइम सिक्योरिटी को बढ़ाना है। साथ ही जो इंडो पैसिफिक रीजन है, इंडो पैसिफिक रीजन है, इस इंडो पैसिफिक रीजन में प्रोजेक्ट्स पे ध्यान देना है, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स, साथ ही साइबर सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट जो है, जिसमें डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन पे, डिजिटल फाइनेंशियल सिस्टम्स पे, साथ ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो टेक्नोलॉजी है इसको प्रमोट करने की बात की जाती है, और टूरिज्म बढ़ाने की बात की जाती है जो इंपॉर्टेंट है आसियान देशों में इंडिया के बीच में। और एक इंपॉर्टेंट रीजन है कि ये इंडो पैसिफिक रीजन है, इसमें पीस रहे, स्टेबिलिटी रहे, ताकि समृद्धि बढ़ सके। इसी के तहत अगर हम देखें कंबोडिया के साथ जो रिलेशन है, इंडिया ने आईएमटी हाईवे, जिसको India Myanmar Thailand, India Myanmar और थाईलैंड ट्राइलेटरल हाईवे शुरू किया था, इसको एक्सप्लोर करने का बात बात की जा रही है, जिसको थाईलैंड से होते हुए आगे लाओस, कंबोडिया, वियतनाम तक पहुंचाया जाए, पहुंचाया जाए, ताकि जो एक्ट ईस्ट इंडिया की पॉलिसी है, एक्ट ईस्ट पॉलिसी, उस पर जोर दिया जा सके। और इसी के साथ नॉर्थ ईस्ट रीजन के डेवलपमेंट को जोर दिया जा रहा है, ताकि इन्हीं पर्टिकुलर रीजन के साथ साउथ ईस्ट एशिया के साथ हम कोलेबरेट करते हुए नॉर्थ ईस्ट रीजन को भी डेवलप कर पाए। और इसी के तहत आसियान देशों को भी इंडिया के द्वारा सपोर्ट किया जाता है। अभी हाल ही में कंबोडिया को 102 मिलियन डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट दिया गया इंडिया की तरफ से, जिसमें इरिगेशन और पावर प्रोजेक्ट को बढ़ाने की चर्चा थी। साथ ही अभी लेटेस्ट 4.26 लाख डॉलर का अनुदान दिया गया, जिसमें कंबोडिया को माइन फ्री करना है 2025 तक, जिस टारगेट के तहत। Vice president doctor Shri Jagdeep Dhankhar ये अपनी यात्रा के दौरान कहाँ पहुँचे? कंबोडिया के टाउन पे, सियाम रीप में। सियाम रीप यहाँ पर है, अगर आप देखें सियाम रीप, ये टाउन है सियाम रीप वाला, जो कि टोलस सेप लेक के पास में है। और ये लेक, इसमें सियाम रीप रिवर आगे गिरती है। ये आप मेकोंग रिवर की लोकेशन देख सकते हैं फ्नोम पेन से, जो कि वियतनाम निकलती है। और ये पहुँचते हैं ताप्रोहोम टेंपल पे। ताप्रोहोम जो टेंपल है ये सियाम रीप में अवस्थित है और ये महायान बुद्धिस्ट टेंपल है। Mahayana Buddhist, Mahayana Buddhist mainly temple है या मोनेस्ट्री कह सकते हैं। एक मोनेस्ट्री के रूप में इसकी स्थापना हुई थी, मोनेस्ट्री और यूनिवर्सिटी के रूप में। और ये बना था ट्वेल्थ थर्टीन सेंचुरी के बीच में। बनाया गया था किंग जयवर्मन के द्वारा, जयवर्मन सेवन्थ के द्वारा बनवाया गया था, जो कि खेमर रूल के थे, खेमर डायनेस्टी से आते थे और इनके द्वारा ये बनवाया गया था। और ये अगर आप देखें तो जो अंकोर वाला रीजन है, अंकोर वाट वाला रीजन है, इसको अंकोर थोम बोलते हैं सिटी को, अंगो अंगकोर थोम। और ये जो सिटी थी ये कैपिटल सिटी थी, लास्ट कैपिटल सिटी थी खेमर रीजन की, जो कि ट्वेल्थ सेंचुरी में ही बनी थी। और यहीं पर है अंकोर वाट, अंकोर वाट टेम्पल, जो कि ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास ही निर्मित हुआ था। और ये ओरिजिनली हिंदू टेम्पल था, जो बाद में ट्रांसफॉर्म हो गया बुद्धिस्ट टेम्पल के रूप में। और ये लार्जेस्ट रिलीजियस मोन्यूमेंट है इन द वर्ल्ड, जिसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी रखा गया है। साथ ही चर्चा करें डॉक्टर एस जयशंकर, जो कि इस विजिट में वाइस प्रेसिडेंट के साथ ही थे, इन्होंने वहां पर चर्चा की यूक्रेन कन्फ्लिक्ट को लेके, इंडो पैसिफिक को लेके। इसके साथ यूएस के जो सेक्रेटरी हैं एंटनी ब्लिंकन, इनके साथ चर्चा हुई इनकी। साथ ही इनकी चर्चा हुई यूक्रेनियन साइड के साथ, जिसमें इन्होंने रशिया यूक्रेन जो कन्फ्लिक्ट है उसको Discussion किया। इसी आसियान समिट में आसियान प्लस थ्री की मीटिंग हुई। आसियान प्लस थ्री में कौन है? आसियान के दस देश और साथ ही तीन देश और, Japan, China, South Korea. ASEAN plus three. ASEAN plus three की अगर हम बात करें तो ये मेनली कोऑपरेशन के लिए शुरू किया गया था कि किसी भी एस्पेक्ट में हमें कोऑपरेशन करना है, चाहे वो इकोनॉमिक हो, पीस के लिए हो, पॉलिटिक्स के लिए हो। साथ ही इसमें यूनिटी और कमिटमेंट टू पीस पे बात की गई कि हमें यूनिट रहना, एक्सप्रेस यूनिटी इन्होंने एक्सप्रेस किया, साथ ही कमिटमेंट की बात की गई कि पीस को लेकर कमिटमेंट रहना, क्योंकि अभी जो नॉर्थ कोरिया को लेके या ताइवान को लेके जो इंडो पैसिफिक में या ईस्टर्न पैसिफिक रीजन में जो भी घटनाक्रम चल रहे हैं। ऐसे में आसियान प्लस थ्री की मीटिंग होना काफ़ी इंपॉर्टेंट था, क्योंकि ये तीनों देशों में अभी कुछ ना कुछ कंप्लीट, चाहे जापान या साउथ कोरिया को लेके हो, साउथ कोरिया या नॉर्थ कोरिया का जो इशू चल रहा है, जापान और चाइना का जो इशू चल रहा है, जो अभी समय चल रहा है, ऐसे में आसियान प्लस थ्री की मीटिंग हुई। और जापान की तरफ से कहा गया कि ये जो क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको में इन्वेस्ट करेंगे और आसियान की जो कनेक्टिविटी का इनका प्रोग्राम है 2025 तक का, उसमें इन्वेस्ट करेंगे। साथ ही म्यांमार, कोरिया, रशिया पे भी Discussion हुआ, यूक्रेन मुद्दे को लेकर Discussion हुआ। एक और मीटिंग हुई जो कि आसियान की मीटिंग ही है, लेकिन ये आसियान समिट के साथ नहीं हुई, बाद में हुई थी। ये है आसियान डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग, जो कि आसियान के 10 देशों के डिफेंस मिनिस्टर की मीटिंग होती है, और ADMM plus ASEAN defence minister meeting plus, जो कि साथ ही 8 देशों के साथ, जो कि ईस्ट एशिया समिट के भी सदस्य हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूएसए हो गया, इंडिया हो गया, साउथ कोरिया हो गया, जापान, चाइना, न्यूजीलैंड और रशिया। इनकी मीटिंग होती है एडीएमएम प्लस, जिसमें श्री राजनाथ सिंह जो कि भारत के रक्षा मंत्री हैं, ये पहुंचते हैं और इन्होंने साथ में कहा कि India calls for free, open and inclusive और इंडो पैसिफिक, जो कि सियाम रीप में हुई थी कंबोडिया में ये मीटिंग, जिसमें इंडो पैसिफिक की बात की गई। इंडो पैसिफिक को हमें फ्री रखना है, ओपन रखना है और इंक्लूसिव रखना है। इस तरह से हमने देख लिया कि आसियान की मीटिंग कंप्लीट होगी। साथ ही हम चर्चा करते हैं अब G ट्वेंटी के बारे में, जो कि 19 देशों प्लस ईयू का संगठन है G ट्वेंटी। G ट्वेंटी की अगर हम चर्चा करें तो G ट्वेंटी की जी ट्वेंटी अस्सी प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, एटीन परसेंट वर्ल्ड की जीडीपी में G ट्वेंटी का स्थान है। साथ ही इंटरनेशनल ट्रेड की अगर हम बात करें, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की, तो 60 से लगभग 75% जो व्यापार होता है इंटरनेशनल ट्रेड का, वो G ट्वेंटी देशों में होता है। दुनिया की जो दो तिहाई आबादी है, टू थर्ड आबादी पॉपुलेशन, वो G ट्वेंटी देशों में रहती है और जो 60% वर्ल्ड का, वर्ल्ड का लैंड एरिया है वो G ट्वेंटी देशों में। उन्नीस सौ निन्यानवे में G ट्वेंटी अगर आप देश देखें, उन्नीस सौ निन्यानवे में जर्मनी में, जर्मनी के कोलोन में जी सेवन मीटिंग होती है जी सेवन देशों की। जी सेवन में है Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएसए। और फिर बाद में रशिया को जब जोड़ा गया तो जी एट बनाया गया इसे। 2014 में क्रीमिया एनेक्सेशन के बाद रशिया को इसमें से निकाल के दोबारा से इसे जी सेवन कर दिया गया। जी सेवन जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं इनकी मीटिंग होती है 1999 जर्मनी में, कोलोन में। और जो इस बैकड्रॉप में हुई थी कि नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा डेप्ट क्राइसिस शुरू हो गए थे दुनिया में, जिसमें मैक्सिको में पैसो क्राइसिस हुआ था। मैक्सिको की जो करेंसी पैसो, ये 1994 में हुआ था, जिसमें सडन डिवोल्यूशन किया गया था पैसों का, और उसके बाद कैपिटल फ्लाइट हो गया था। कैपिटल फ्लाइट अगर आप देखें तो कैपिटल फ्लाइट का मतलब है कि और ये कैपिटल फ्लाइट का पहला क्राइसिस था पूरी दुनिया का, जिसमें इन निवेशक जो होते हैं देश से बाहर जाते हैं, कैपिटल फ्लाइट कर जाती है बाहर की तरफ। तो इसमें ये पैसों क्राइसिस मैक्सिको में हुआ। इसी तरह का 1997 में जो एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, जो कि ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में शुरू हुआ था, जिसमें मेनली जो कि स्टार्ट हुआ था थाईलैंड से। अगर आप देखें थाईलैंड से स्टार्ट हुआ था और फिर साउथ कोरिया, जापान और साउथ ईस्ट एशिया के कई और देश, इंडोनेशिया इसकी जद में आ गए थे। और इसमें ये कंडीशन हो गई थी जो फॉरेन डेप्ट टू जीडीपी रेशियो है वो 167% तक चला गया था, 180% चला गया था कई देशों में। ये क्राइसिस हुआ था। और उसके बाद क्राइसिस हुआ रशिया में 1998 में, रूबल क्राइसिस, जिसमें रूबल को डिवेल्युएट किया गया, उसके बाद डेप्ट डिफॉल्ट हुआ रशिया की तरफ से और इसका इफेक्ट यूएसए पे भी पड़ा फाइनली। तो ऐसे में ये क्राइसिस होने के बाद नाइनटीन नाइन्टीज़ के समय 1999 में ये शुरू किया गया जी सेवन के द्वारा कि इस तरह का कोई एक ग्रुप होना चाहिए जो कि मेनली इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए काम करे, जो ग्लोबल इकोनॉमी के जो मेजर इश्यू हैं जिसमें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को स्टेब्लिश करना है, क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जो बात है। इसीलिए 1999 में ये जी ट्वेंटी की परिकल्पना सामने आई और 1999 से लेके 1999 से लेके 2008 तक ये जो समिट होता था ये मेनली हुआ था जो सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स होते हैं और फाइनेंस मिनिस्टर, इनका समिट होता था। लेकिन 2008 के बाद इसको समिट लेवल पे शुरू किया गया, लीडर्स लेवल पे, जिसमें जी ट्वेंटी के जो लीडर्स हैं उनको भी शामिल किया गया। और फिर ये साल में दो बार होने लगा, लेकिन 2011 से 2011 में फ्रांस में ये समिट हुआ था, 2011 में फ्रांस में। उसके बाद से इसको फिक्स कर दिया गया कि हर साल एक समिट होगा पर ईयर। 2019 में ये समिट हुआ था, जो 19वां समिट था, ये हुआ था कहाँ पर? जापान में। और उसके बाद 20 में समिट हुआ था सऊदी अरब में, जो कि वर्चुअल समिट हुआ था बिकॉज ऑफ कोविड। 21 में समिट हुआ था इटली में, 22 में ये समिट इंडोनेशिया में अभी आयोजित किया जा रहा है और 23 में समिट होना है इंडिया में 2023 में। साथ ही चर्चा करें तो अगर हम इंडोनेशिया के लोकेशन देखें तो इंडोनेशिया के लोकेशन देख सकते हैं आप यहाँ पे। इंडोनेशिया में समिट हुआ है बाली में, ये आप बाली की लोकेशन देख सकते हैं यहाँ पर, बाली में समिट हुआ है। ये इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता। स्ट्रेट ऑफ मलक्का आप देख सकते हैं मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में। अगर ऊपर से चलें तो ये ये फिलीपींस सी, फिलीपींस के पास में, नीचे सेलेब सी, सेलेब सी के नीचे है मलक्का सी, मलक्का सी के नीचे है बांदा सी, यहीं पर मिलेगा आपको सीरम सी, और यहाँ पे है फ्लोरेस सी, नीचे ईस्ट तिमोर के नीचे है तिमोर सी।
G twenty का ये सेवनटीन्थ समिट था, सत्रहवां समिट था, और ये हुआ था नूसा दुआ। नूसा दुआ जगह है बाली में, वहाँ पर ये समिट हुआ पंद्रह से सोलह नवंबर 2022। इसका मोटो था रिकवर, रिकवर टुगेदर और रिकवर स्ट्रॉन्गर, रिकवर स्ट्रॉन्गर। इसमें तीन सेशन इंपॉर्टेंट थे जिन पर चर्चा की जानी थी, और कौन से वो तीन सेशन थे? एक था मेनली जो सेशन था फूड और एनर्जी सिक्योरिटी पे, फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी। दूसरा था हेल्थ को लेके, और तीसरा था डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को लेके, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को लेके ये समिट हुए। इसी समिट में जो बाइडन जो कि राष्ट्रपति हैं यूएसए के, और शी जिनपिंग जो कि चाइना के राष्ट्रपति हैं, इनकी मुलाकात होती है। और ये पहली बार है जो बाइडन जब से प्रेसिडेंट बने उसके बाद पहली बार मुलाकात हुई दोनों देशों के नेताओं की, क्योंकि अभी जो संबंध चल रहे हैं, चाहे वो यूक्रेन क्राइसिस को लेके हो, ताइवान को लेके जो मुद्दा चल रहा है, और नॉर्थ कोरिया को लेके जो डेवलपमेंट हो रहे हैं, उसको लेके ये काफ़ी इंपॉर्टेंट समिट होने वाला था। इसमें जो बाइडन की तरफ से कहा गया कि हम एक रेस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करते हैं वर्ल्ड के बड़े देश होने के नाते, और साथ ही हमें हमारे जो डिफरेंसेज हैं उनको मैनेज करना होगा। हमें जो ये हमारे अंदर जो डिफरेंसेज हैं उसको कहीं ना कहीं तरीके से कंपटीशन में, इस कंपटीशन को हम रोक सकते हैं कि कंपटीशन तक ही रहे, ये कन्फ्लिक्ट नहीं बने। तो हमें इसको कंपटीशन के लिए हेल्दी कंपटीशन जरूरी है, वहीं तक ठीक है, लेकिन ये कंपटीशन कन्फ्लिक्ट के रूप में नहीं बढ़े आगे, ये हमें देखना पड़ेगा। ये यूएसए की एक तरह से अप्रोच दिखाता है कि वो यूएसए किसी भी तरीके से चाइना से अभी उलझने से अख्तियार कर रहा है, और चाइना भी नहीं चाहता कि किसी तरीके से इसको कन्फ्लिक्ट के रूप में देखा जाए। ताइवान इश्यू के ऊपर चर्चा हुई, ताइवान इश्यू के ऊपर चर्चा हुई, क्योंकि ताइवान का जो मैटर है, नैन्सी पेलोसी की जो विजिट हुई थी उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, नॉर्थ कोरिया वाला मैटर भी बढ़ गया है। ऐसे में यूएस के द्वारा कहा गया कि ताइवान इश्यू पे वन चाइना पॉलिसी को वो सपोर्ट करते हैं, वन चाइना पॉलिसी को मानते हैं, लेकिन ताइवान की जो सिक्योरिटी वाली बात है उसको लेके किसी भी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। इसी तरह चाइनीज मीडिया के द्वारा कहा गया, चाइना की मीडिया के द्वारा, कि शी जिनपिंग ने बाइडन को किसी भी तरीके की रेड लाइन को क्रॉस करने के लिए, ताइवान को लेकर कि रेड लाइन क्रॉस नहीं की जाए, इसको लेकर जवाब दिया। साथ ही चर्चा हुई रशिया को लेके, यूक्रेन क्राइसिस को लेके। उसके अलावा रशिया की तरफ से जो विजिट पे आए वो आए थे सर्गी लेवरोव, जो कि वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर हैं, क्योंकि व्लादिमीर पुतिन का शुरू से इसमें आना संशयित लग रहा था, और उसके बाद से फाइनली जो सर्जी लेवरोव हैं फॉरेन मिनिस्टर, इनका आना हुआ यहाँ पर। इसके अलावा चर्चा हुई बाइडन की एर्डोगन के साथ, जो कि टर्किश प्राइम मिनिस्टर है, टर्किश प्रेसिडेंट है, जिनकी जी ट्वेंटी सेवन में चर्चा हुई। और इसी समय में इस्तानबुल में अटैक हुआ था, जो कि कुर्दिश मिलिटेंट के द्वारा किया गया था, ऐसा टर्की का कहना है।
साथ ही इसी समिट में जेलेंस्की का भी भाषण हुआ और जेलेंस्की ने इस समिट में इसको जी ट्वेंटी ना कह के जी नाइनटीन घोषित किया। उनका कहना था कि रशिया को मानते ही नहीं है। उसके अलावा उन्होंने कहा था कि यही टाइम है कि इस वॉर को ख़त्म किया जा सकता है, इस वॉर को ख़त्म किया जाए। उन्होंने जी ट्वेंटी लीडर्स से भी गुहार लगाई इस चीज़ को लेके और इसी समय पे खेरसोन में जो जीत मिली थी उसको उन्होंने नॉर्मंडी लैंडिंग से, जो वर्ल्ड वार सेकंड के समय नॉर्मंडी में लैंडिंग हुई थी फ्रांस सेना की, फ्रांसीसी सेना की, उससे कंपेयर किया। और साथ ही उन्होंने दस शर्तें भी रखी थी जो उनकी पहले की शर्तें हैं, जिनमें ऐसे कि रशिया जो कंप्लीट ऑक्यूपेशन उसको खाली करे विद क्रीमिया, उसके अलावा कई सारी शर्तें थी जिसको लेकर उनका कहा था कि हम इनसे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे और फाइनली किसी भी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा रशिया से। रशिया अगर इन शर्तों को मान लेता है तो ही वॉर को खत्म किया जा सकता है और ये वॉर खत्म करनी जरूरी है। तीन जो सेशन हुए थे जी ट्वेंटी समिट में, उनमें से पहला जो सेशन था वो था फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी पे, जिसमें अभी विश्व में जो फूड और एनर्जी की क्राइसिस चल रही है उसको लेके समिट हुआ, जिसमें फूड और सिक्योरिटी की बात की गई, किसी तरह से एनर्जी सिक्योरिटी को एस्टेब्लिश किया जाए। प्रधानमंत्री मोदी ने भी इसको एड्रेस किया और उनका कहना था कि जो एनर्जी सप्लाई है इस पर किसी तरह का रेस्ट्रिक्शंस नहीं होना चाहिए, स्टेबिलिटी आनी चाहिए एनर्जी मार्केट में। साथ ही उन्होंने यूक्रेन कन्फ्लिक्ट को लेकर कहा कि जो यूक्रेन कन्फ्लिक्ट है इसको किसी न किसी तरीके से केवल डिप्लोमेसी के द्वारा ही सोल्व किया जा सकता है, मिलिट्री कोई सोल्यूशन नहीं है। उन्होंने ग्लोबल जो सप्लाई चेन है इसको रिस्क फ्री करने की बात की। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इंडिया जो क्लीन एनर्जी और एनवायरनमेंट का जो सपना है उसको लेकर कमिटेड है और 2030 तक आधी जो इलेक्ट्रिसिटी हम रिन्यूएबल से प्रोड्यूस करेंगे, ऐसा प्रधानमंत्री मोदी का वादा था। साथ ही उन्होंने पीस को इंश्योर करने की बात की। उनका कहना था जो एसेंशियल गुड है, एसेंशियल जो गुड्स हैं, इनका जो क्राइसिस चल रहा है इसको टैकल करना बहुत जरूरी है। साथ ही उन्होंने यूएन जैसे मल्टी जो Institutions हैं उनके ऊपर कटाक्ष किया। उनका कहना था कि अब जो क्राइसिस चल रहे हैं इनको ये हैंडल करने में फेल हुए हैं और किसी भी तरीके का रिफॉर्म करने में अपने आप में भी ये फेल हुए हैं, इसलिए ज़रूरी है कि इनमें इन पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में मल्टीलेटरल जो Institutions हैं इनमें रिफॉर्म किए जाएँ ताकि इस तरह के क्राइसिस को ये हैंडल करने में फेल नहीं हो। दूसरा जो सेशन हुआ था वो हुआ था हेल्थ को लेके, जिसमें कहा गया था कि हेल्थ जो कैपेसिटी गैप है देशों के बीच में हेल्थ को लेके, कैपेसिटी गैप इसको कम किया जाना चाहिए। साथ ही जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं इनको जरूरत है कि वो जो एम्पावर कंट्रीज हैं उनके साथ पार्टनरशिप की जाए ताकि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर किया जा सके, फंड ट्रांसफर किया जा सके, ताकि ये भी ग्लोबल जो हेल्थ सप्लाई चेन है उसके पार्ट बन सके। साथ ही हेल्थ में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने की बात की गई कि इन्वेस्टमेंट को हेल्थ में बढ़ाया जाए। उसके अलावा जो आर एन डी पे खर्च जो होता है उसको भी बढ़ाया जाए, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की जाए, इसको लेकर Discussion हुआ। तीसरा जो सेशन था, थर्ड सेशन जो था जी ट्वेंटी का, वो था डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को लेके।
जिसमें कहा गया कि पॉवर्टी, क्लाइमेट चेंज, बहुत सारे मुद्दे हैं जिनको हैंडल करना है और ऐसे में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन काफ़ी मदद कर सकता है, क्योंकि digital transformation finally social economic transformation में घटित होता है। इनका कहना था जो डिजिटल एक्सेस है ये इंक्लूसिव होना चाहिए, वाइड स्प्रेड होना चाहिए और इसमें जो डिजिटल एक्सेस में गैप है, कुछ देशों में डिजिटल एक्सेस ज़्यादा है, कुछ में कम है, ये गैप को कहीं ना कहीं कम किया जाना चाहिए ताकि एक समानता का प्लेटफॉर्म लाया जा सके। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने भारत की जो यात्रा है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन लेके उसका भी जिक्र किया। उन्होंने यूपीआई को लेके कहा कि 40% जो वर्ल्ड का 40% वर्ल्ड का जो रियल टाइम पेमेंट है वो यूपीआई के द्वारा हुआ था 2021 में। साथ ही उन्होंने जो न्यू बैंक अकाउंट खोले, जनधन बैंक अकाउंट, उनकी बात की कि 60 मिलियन के आसपास हमने नए बैंक अकाउंट खोले हैं। उसके अलावा कोविन प्लेटफॉर्म की बात की कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए कि ये बिगेस्ट वैक्सीनेशन कैंप था ह्यूमन हिस्ट्री में, मानव इतिहास में आज तक का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन कैंपेन था। साथ ही उन्होंने कहा कि जो वर्ल्ड में डिजिटल डिवाइड है वो काफ़ी ज़्यादा है, केवल 50 ही कंट्रीज हैं जिनमें डिजिटल पेमेंट सिस्टम है, बाकी कंट्रीज में नहीं है। तो उनका कहना था प्रधानमंत्री मोदी का कि डिजिटल डिवाइड जो है, डिजिटल डिवाइड, इसको कम किया जाना चाहिए। साथ ही उनका कहना था कि जो प्रिंसिपल है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का वो होना चाहिए data for development, data for development. इस तरह से इन तीन सेशनों पर चर्चा हुई। इसके अलावा जो Discussion हुआ वो हुआ मैंग्रोव्स को लेके। प्रधानमंत्री मोदी और जी ट्वेंटी के जो कई लीडर हैं उन्होंने मैंग्रोव्स को प्लांट किया बाली में। बाली में अगर आप ये रीजन देखें, नूसा दुआ, यहाँ पर ये मीटिंग आयोजित हुई थी और ये वाला जो रीजन है ये मैंग्रोव रीजन है यहाँ पर इंडोनेशिया का। अभी हाल ही में जो COP ट्वेंटी सेवन मीटिंग हुई थी शर्म अल शेख इजिप्ट में, वहाँ पर mangrove alliance for climate change की स्थापना की गई, इनिशिएटिव की mangrove alliance for climate change, जो कि mainly Indonesia and UAE, United Arab Emirates, इन दोनों देशों के द्वारा शुरू किया गया था, जिसमें इंडोनेशिया यूएई के अलावा इंडिया, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, जापान और स्पेन भी सदस्य देश हैं, जिसमें कहा गया कि एजुकेट करना है, अवेयरनेस फैलानी है और मेनली वॉलंटरी बेसिस पे कमिटमेंट के साथ काम करना है, कोई लीगली बाइंडिंग काम नहीं करना है। यूएई की तरफ से भी एक प्रपोजल दिया गया जिसमें कहा गया कि हम तीन मिलियन लगभग तीस लाख मैंग्रोव प्लांट लगाएँगे दो महीने के अंदर और इसको बढ़ा के हम सौ मिलियन तक करने वाले हैं, सौ मिलियन मैंग्रोव को लगाने वाले हैं 2030 तक। मैंग्रोव के बारे में अगर कहा जाए तो इंडिया में लगभग जो साउथ एशिया है, साउथ एशिया, उसका 45 परसेंट मैंग्रोव इंडिया में पाए जाते हैं, जो कि हमारे देश का, इंडिया का 0.15 परसेंट ही है। साथ ही मैंग्रोव के बारे में कहा जाता है कि लगभग अगर मैंग्रोव को बढ़ाया जाए तो पैंसठ बिलियन डॉलर सेव किए जा सकते हैं हर साल। पैंसठ बिलियन डॉलर, जो कि जान माल की क्षति होती है, किसी भी तरीके का नुकसान होता है बिल्डिंग्स को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, वो हर साल डैमेज को रोका जा सकता है किसी ना किसी तरीके से मैंग्रोव को अगर बढ़ाया जाए तो, और लगभग पैंसठ बिलियन डॉलर की सेविंग की जा सकती है हर साल। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट जो partnership for global infrastructure, partnership for global infrastructure investment to help developing countries, PGII, इसकी शुरुआत हुई थी। ये मेनली लाया, लाया गया था जो प्रोजेक्ट है चाइना का, उसके खिलाफ, जो कि वन ट्रिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है, इसके खिलाफ ये लाया गया था, जिसमें कहा गया था ये कि इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना है। और जो जो बाइडन का एक स्टेटमेंट था जिनमें उन्होंने कहा गया था, जो कि फोर्थ जो जी सेवन समिट हुआ था यूके में जून 2021 में, जिसमें जो बाइडन की तरफ से कहा गया था बिल्ड बैक ब्रेक वो build build back better world B three W. इस इनिशिएटिव के तहत ये partnership for global infrastructure and investment शुरू किया गया, जिसमें ये कहा गया कि लगभग 600 मिलियन बिलियन डॉलर का 600 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा 2022 से 2027 तक के लिए। 2022 से 2027 तक 600 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। कहाँ पे किया जाएगा ये मेनली ताकि चाइना का जो इनिशिएटिव है, सिल्क रोड का जो इनिशिएटिव है, इसको टैकल किया जा सके, इसको काउंटर किया जा सके। और इसमें जो नाटो कंट्रीज हैं, जी सेवन कंट्रीज हैं, इनके द्वारा प्राइवेट फर्म्स के द्वारा इस राशि को प्राप्त किया जाएगा। जो यूएसए की एक पॉलिसी है पाइवोट टू एशिया, इसके तहत ये प्रोग्राम किया जा रहा है, क्योंकि यूएसए की पॉलिसी है जो कि हिलेरी क्लिंटन ने अपने एक आर्टिकल में अमेरिकन पैसिफिक सेंचुरी आर्टिकल लिखा था, उसमें कहा गया था कि जो 50% पॉपुलेशन है दुनिया की, 50% पॉपुलेशन दुनिया की इसी पर्टिकुलर रीजन में रहती है, साउथ ईस्ट एशिया में, एशिया में, और ये ओपन मार्केट बढ़ाना है, यहाँ पर पीस और सिक्योरिटी को बढ़ाना है। और इसके लिए जो पाइवट ऑफ एशिया है, इसके छह पिलर उन्होंने रखे थे। इनका कहना था कि बायलैटरल सिक्योरिटी अलायंसेज को बढ़ाना पड़ेगा, साथ ही जो राइजिंग पावर हैं जैसे इंडिया हो गया, चाइना हो गया, इनके साथ टाइज को डीपन करना होगा, साथ ही जो मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन है इनमें एंगेजमेंट बढ़ाना होगा, इसीलिए ईस्ट एशिया समिट में भी यूएसए है। उसी के अलावा ट्रेड और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने की बात थी। एक और इम्पोर्टेंट बात थी कि मिलिट्री के जो प्रेजेंस है वो इस एरिया में, इस रीजन में बढ़ानी है और डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट्स को बढ़ावा देना है, ताकि किसी न किसी तरीके से इस जो अमेरिकन पैसिफिक सेंचुरी है इसको कैश इन किया जा सके। इसके लिए पार्टनरशिप फॉर ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, इसी की Discussion हुआ था अभी G twenty समिट में, इसलिए इस बारे में बताना जरूरी था। एक और जो इंपॉर्टेंट Discussion हुआ यहीं पर, इंडोनेशिया के द्वारा एक डील साइन की गई जिसमें क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन की बात की गई। इस डील का नाम था J E T P, just energy transition partnership, just energy transition partnership. और ये 20 बिलियन डॉलर की, 20 बिलियन डॉलर का ये डील थी जिसमें डेवलपिंग जो कंट्रीज हैं इनको, इनका जो फॉसिल फ्यूल्स पर रिलायंस है इसको कम किया जाए, और यूएस, जापान और 8 अन्य देशों के द्वारा इंडोनेशिया के साथ ये डील की गई है। इसके अलावा G twenty की जो डिक्लेरेशन थी फाइनली, उसमें today era must not be of war, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वक्तव्य था जब उन्होंने उनकी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के समय व्लादिमीर पुतिन से चर्चा हो रही थी, जब उनका द्वारा कहा गया कि today's era not that of war, इसको G twenty declaration में डाला गया और इसमें कहा गया कि हमें इंटरनेशनल लॉ और फी, इंटरनेशनल लॉ फॉर पीस इसको बढ़ाना होगा। Today's era must not be of war. साथ ही इनका कहना था कि जो डिप्लोमेसी है, डायलॉग है और डेमोक्रेसी है, इसी त, इसी से किसी ना किसी चीज़ का हल निकाला जा सकता है, पीस एस्टेब्लिश की जा सकती है केवल डिप्लोमेसी, डायलॉग और डिलीवर डेमोक्रेसी के द्वारा। और इसी डिक्लेरेशन में कहा गया कि डिफरेंट व्यूज हो सकते हैं सिचुएशन पे, रशिया के खिलाफ सैंक्शंस पे अलग अलग देशों के, और G twenty का काम सिक्योरिटी इशू रिसॉल्व करना नहीं है, G twenty mainly economic issue के लिए है। लेकिन ये वक्तव्य G twenty declaration में डालना, उसी G twenty के डिक्लेरेशन में जिस G twenty में रशिया भी एक मेंबर है, टर्की भी है, कई ऐसे देश भी हैं जो रशिया को सपोर्ट करते हैं ब्लाइंडली, ऐसे में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। और इसको लेके यूएस के द्वारा फिर अप्रिशिएट भी किया गया कि इंडिया ने एक एसेंशियल रोल प्ले किया है नेगोशिएट करने में G twenty की डिक्लेरेशन को। ये इंडिया के बढ़ते हुए प्रभुत्व को, इंडिया के बढ़ते हुए महत्व को दिखाता है विश्व राजनीति में। साथ ही G twenty समिट के इतर प्रधानमंत्री मोदी ने कई देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ मुलाकात की, जिसमें से मुलाकात हुई सबसे पहले जो बाइडन के साथ, जो कि यूएसए के राष्ट्रपति हैं। इनके साथ इंडिया यूएस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप पर चर्चा हुई। साथ ही चर्चा हुई एनर्जी पे लेके, जो क्रिटिकल एनर्जी टेक्नोलॉजी है उस पर लेके चर्चा हुई, एआई पे चर्चा हुई, साथ ही चर्चा हुई क्वाड को लेके, जिसमें क्वाड में इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया सदस्य हैं। साथ ही Discussion हुआ आई टू you to को लेके, जिसमें Israel, India, Israel India, UAE और यूएसए, जिसको साउथ एशियन क्वाड बोला जाता है, सॉरी वेस्ट एशियन क्वाड बोला जाता है, वेस्ट एशियन क्वाड, इसके ऊपर Discussion हुआ।
साथ ही वाटर एनर्जी और फूड हेल्थ को लेकर भी Discussion हुआ। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा जो बाइडन को कांगड़ा पेंटिंग गिफ्ट की गई। कांगड़ा पेंटिंग अगर आप देखो तो ये कांगड़ा हिमाचल प्रदेश से निकलती है, जिसमें श्रृंगार रस की प्रधानता होती है और नेचुरल बैकग्राउंड होता है, पहाड़ी पेंटिंग है। और इसका ओरिजिन शुरू हुआ था गुलेर स्टेट में, गुलेर स्टेट हिमाचल प्रदेश में, राजा दिलीप सिंह के समय। राजा दिलीप सिंह के समय ओरिजिन हुआ था, जब जो कश्मीरी पेंटर थे, जो मुगल स्टाइल पेंटिंग करते थे, उनको उन्होंने आश्रय दिया और उनके द्वारा शुरू हुआ। और संसार जब संसार चंद कटोच के टाइम, जो कि वहाँ के राजा थे, उनके समय ये पेंटिंग अपने जेनिथ पे, अपने चरम पे पहुंची। इसके अलावा Discussion हुआ प्रधानमंत्री मोदी का प्रेसिडेंट जो बाइडन और इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो के साथ एक अलग Discussion हुआ, जिसमें सिल्वर बॉल और एक किन्नौरी शॉल गिफ्ट किया गया इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट को प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। ये सिल्वर बॉल सूरत गुजरात में बनता है और ये सेंचुरीज ओल्ड क्राफ्ट है, काफ़ी शताब्दियों से ये चल रहा आ रहा है, जो कि प्योर सिल्वर से बनता है। और साथ ही बात करें किन्नौर शॉल की, तो किन्नौर शॉल हिमाचल प्रदेश का प्रोडक्ट है और ये सेंट्रल एशिया से कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस होता है, तिब्बत से इन्फ्लुएंस होता है। इसमें एक एक्स्ट्रा बेस्ट टेक्निक से इसको बुना जाता है। इसके अलावा Discussion हुआ फ्रेंच प्रेसिडेंट से साइडलाइन में, इमैनुअल मैक्रोन से, जिसमें Discussion हुआ यूक्रेन को लेके, एनर्जी क्राइसिस को लेके, यूरोप में जो अभी समस्या चल रही है उसको लेके। इसके अलावा जो जर्मनी के चांसलर हैं इनके साथ मीटिंग हुई। इसके अलावा मीटिंग हुई सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर के साथ साइडलाइंस पे बाली में। और इन मीटिंग में इन तीनों देशों को, फ्रांस, जर्मनी और सिंगापुर को एगेट बॉल, इसको बोलते हैं एगेट बॉल, ये गिफ्ट किया गया प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। एगेट बॉल आता है कच्छ गुजरात से और ये सेमी प्रेशियस स्टोन होता है जो कि चेल्सोडोइक सिलिका का बनता है। और जो राजपीपला, राजपीपला और रत्नापुर, रत्नापुर ये जो नदी घाटी है इनमें ये मिलता है, जहाँ से ये बनता है। और इसके इतिहास ये है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से आज तक मॉडर्न टाइम तक ये चलता आ रहा है। इसके साक्ष्य इंडस वैली सिविलाइजेशन में मिलते हैं। और जो खंबात रीजन है, खंबात रीजन के जो आर्टिस्ट हैं, आर्टिसंस हैं, जो मजदूर हैं, वो इसको बनाते हैं एगेट बॉल को। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन जो प्राइम मिनिस्टर हैं एल्बनीज, इनके साथ Discussion हुआ प्रधानमंत्री मोदी का। और इनको प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा Pithora painting, Pithora painting gift की गई। पिथौरा पेंटिंग आती है छोटा उदयपुर गुजरात से, छोटा उदयपुर गुजरात से। और ये ट्राइबल फोक आर्ट है जो कि रथावा आर्टिसंस बनाते हैं। कौन से आर्टिसंस? रथावा।
और ये केव पेंटिंग का डिपिक्शन करते हैं मेनली। और ये ऑस्ट्रेलिया के पीएम को पिथौरा पेंटिंग देने का कारण था कि जो ऑस्ट्रेलिया की जो इंडिजिनस इंडिजिनस कम्युनिटी है वो भी इसी तरह की डॉट पेंटिंग, ये डॉट पेंटिंग होती है, डॉट पेंटिंग है, आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉट पेंटिंग है। तो इस तरह की डॉट पेंटिंग वो भी करते हैं, तो वो वहाँ से ये रिजेम्बलेंस लेता है, इसलिए पिथौरा पेंटिंग गिफ्ट की गई ऑस्ट्रेलियन पीएम को। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा कनल ब्रास सेट दिया गया स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर को, जो कि मंडी और कुल्लू हिमाचल प्रदेश में होता है। और ये सेरेमनी मेनली जो सेरेमोनियल ओकेजन्स होते हैं उन पर ये बजाया जाता है, जो कि हिमालयन रीजन में होता है। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इंटरेक्ट किया गया इंडियन कम्युनिटी से बाली में ही, जहाँ पे इंडिया की ग्रोथ स्टोरी के बारे में चर्चा की गई, इंडिया के बारे में बताया गया कि इंडिया किस तरह से ग्रोथ कर रहा है, क्या क्या चीज़ें घटित हो रही है इंडिया में, उसके बारे में Discussion हुआ। और यहाँ पर ही प्रधानमंत्री मोदी ने बाली यात्रा का उदाहरण दिया कि इंडोनेशिया और भारत का एक अलग संबंध है बाली यात्रा के कारण, क्योंकि अगर बाली यात्रा देखें तो बाली यात्रा एक बोइटा बंडाना फेस्टिवल है जो कि मेनली उड़ीसा में आयोजित किया जाता है। उड़ीसा के जो मरीन्स थे ये ट्रेड करने के लिए बाली और श्रीलंका तक जाते थे, और बाली जब जाते थे तो इसको बाली यात्रा नाम दिया जाता था, बाली यात्रा। और हर साल ये फेस्टिवल आयोजित होता है, बोइटा बंडाना फेस्टिवल, जो कि मैरीटाइम लेवल फेस्टिवल है और माना जाता है कि एशिया का लार्जेस्ट, सबसे बड़ा ओपन ट्रेड फेयर है। और ये कटक में होता है हर साल, उड़ीसा में कटक में, कार्तिक पूर्णिमा को महानदी रिवर के किनारे नौ से दस दिन तक फेस्टिवल चलता है, बाली यात्रा फेस्टिवल। इसके बारे में Discussion हुआ। प्रधानमंत्री मोदी के मीटिंग हुई ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, जो कि अभी हाल ही में प्रधानमंत्री बने, ऋषि सुनक के साथ G twenty की साइडलाइन में, जिसमें ट्रेड बनाने की बात की गई। साथ ही बात की गई road map road map 2030 for future relations के लिए। साथ ही एफटीए पे जो भी Discussion चल रहे हैं उसके बारे में बात हुई, क्योंकि एफटीए, इंडिया यूके एफटीए जो कि अभी Discussion फ़ेज़ में है, जो कि फाइनलाइज बहुत जल्दी होने वाला है, उसके ऊपर Discussion हुआ। सिक्योरिटी के ऊपर Discussion हुआ, people to people, business to business जो कनेक्टिविटी है इसको बढ़ाने की बात की गई। और इसी के तहत यूके ने उसी समय अप्रूव किया तीन हज़ार वीज़ा, जो ये यंग प्रोफेशनल्स हैं, इंडियन यंग प्रोफेशनल, उनके लिए तीन हज़ार वीज़ा अप्रूव किए हाथों हाथ, जो कि अट्ठारह से तीस साल की एज वालों को दिए जाएंगे। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा यूके के प्राइम मिनिस्टर को भेंट की गई मातानी पछेड़ी। मातानी पछेड़ी ये अहमदाबाद गुजरात में, अहमदाबाद गुजरात में होती है और ये हैंडमेड टेक्सटाइल है जो कि मंदिरों में दिया जाता है और जो कि नोमैडिक बाघिर कम्युनिटी है, बाघिर कम्युनिटी, इनके द्वारा ये बनाया जाता है। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी का Discussion हुआ इटली की जो भी प्रधानमंत्री बनी है, प्रीमियर बनी है, जॉर्जिया मेलोनी के साथ। इनके साथ Discussion में बायलैटरल कोऑपरेशन को बढ़ाने की बात की गई, trade, defence, energy, counter terrorism और क्लाइमेट चेंज पर चर्चा हुई। और प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा गिफ्ट किया गया इन्हें पाटन पटोला। पाटन पटोला अगर आप देखो तो ये पाटन गुजरात, पाटन गुजरात से आता है, पाटन पटोला। और ये जो सालवी फैमिली इनके द्वारा बुना जाता है। पटोला बोलते हैं पट्टू सबसे निकला है, जिसको सिल्क फैब्रिक बोलते हैं। और इसमें जो मोटिव्स होते हैं ये इंस्पायर्ड होते हैं रानी की वाव से। रानी की वाव पाटन में ही है, इलेवन सेंचुरी की कलाकृति है। और इस पाटन पटोला को सडेली बॉक्स जो कि सूरत में बनता है, सडेली बॉक्स, ये लकड़ी का एक बॉक्स होता है, इसमें रख के भेंट किया जाता है। प्रधानमंत्री मोदी की इसी G 20 में डिनर समय में मुलाकात हुई शी जिनपिंग से, जो कि लद्दाख स्टैंड ऑफ के बाद पहली मीटिंग थी। एससीओ में भी मिले थे लेकिन डायरेक्ट मीटिंग नहीं हुई थी। और ये भी एक मीटिंग नहीं थी, एक इनफॉर्मल मीटिंग थी जो डिनर पे हुई थी। इसी के साथ G 20 में G 20 की इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि G 20 के जो 2023 वाला संस्करण है वो भारत में आयोजित होना है। भारत को G 20 की प्रेसिडेंसी दी गई इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट के द्वारा, क्योंकि इंडोनेशिया भी प्रेसिडेंट था। और G 20 के बारे में प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से कहा गया कि G 20 जो होगा इंडिया में ये इंक्लूसिव होगा, एक्शन ओरिएंटेड होगा। साथ ही कहा गया कि एम्बिशियस होगा, डिसिसिव होगा, निर्णायक भूमिका निभाएगा। और प्रधानमंत्री मोदी का कहना था कि G 20 को हमें कैटलिस्ट फॉर ग्लोबल चेंज बनाना है, कि विश्व में जो परिवर्तन होने का निर्णायक कारण बनाना है G 20 को। साथ ही उन्होंने कहा कि इस समय जो टाइम चल रहा है, जियो पॉलिटिकल टेंशन चल रही है, इकोनॉमिक स्लोडाउन चल रहा है, फूड एनर्जी को लेकर दिक्कत चल रही है, फूड एनर्जी क्राइसिस है, और पेंडेमिक के बाद जो आफ्टर इफेक्ट है पेंडेमिक के, कोविड के, उसको लेके भी काफ़ी दिक्कत चल रही है। ऐसे में G 20 को, इस समिट को आयोजित करना अपने आप में एक चैलेंज है, लेकिन इंडिया इसे पूरी तरीके से निभा के इंक्लूसिव एक्शन ओरिएंटेड बनाएगा। साथ ही उन्होंने इंडिया बाली का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में चर्चा की। इंडिया की अगर G 20 थीम देखें तो आप G 20 थीम है one earth one family one future, वसुधैव कुटुंबकम। ये G 20 का लोगो है भारत का, 2023 में जो G 20 होने वाला है भारत में उसका। इस तरह से हमने G 20 के बारे में Discussion किया। नेक्स्ट जो हमारा Discussion है वो है APEC के बारे में। APEC है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन, जिसमें पैसिफिक रिम के चारों तरफ के जो 21 देश हैं, इन देशों का ये संगठन है जो कि फ्री ट्रेड को प्रमोट करते हैं। और ये 21 देश लगभग 50% वर्ल्ड ट्रेड और लगभग 57% जीडीपी में कंट्रीब्यूट करते हैं। 1989 में 1989 में APEC की स्थापना होती है 12 फाउंडिंग मेंबर के द्वारा, जिसमें जो हेड ऑफ गवर्नमेंट है ये एनुअली मीटिंग करेंगे। और इसमें यही था कि केवल जो ताइवान है, ताइवान मेंबर है, लेकिन ताइवान के जो हेड ऑफ स्टेट का कोई एक्सेप्शन है, हेड ऑफ स्टेट नहीं, यहाँ पर केवल ताइवान के मिनिस्टर लेवल के जो ऑफिशियल्स हैं वही रह सकते हैं। उसका कारण था चाइना, क्योंकि चाइना भी इसमें सदस्य है। तीन ऑफिशियल ऑब्जर्वर ऑब्जर्वर रखे हैं APEC ने, जिसमें एक है ASEAN, दूसरा है पैसिफिक आइलैंड फोरम और एक है Pacific economic cooperation council. Australia के जो पीएम थे बॉब हॉकी, उनके द्वारा ये इनिशिएट किया गया था। और पहली मीटिंग जो हुई थी 1989 में, तो वो हुई थी ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में।
India observer बना पहली बार उन्नीस सौ, वो सॉरी 2011 में। 2011 में इंडिया ऑब्जर्वर बनता है APEC का, और इंडिया मेंबर बनना चाहता है लेकिन उसको खारिज कर दिया गया क्योंकि ये कारण, एक कारण तो ऑलमोस्ट चाइना ही है, दूसरा कारण बोला गया कि इंडिया पैसिफिक रिम का देश नहीं है, इंडिया इंडियन ओशियन में अवस्थित है और ऐसे में इंडिया को इसका सदस्य नहीं बनाया जा सकता। कुछ और कारण दिए गए कि इंडिया में उस तरह का ओपन फ्री ट्रेड नहीं है। उन्नीस सौ चौरानवे में बागोर गोल्स स्थापित किए गए APEC के लिए। बागोर इंडोनेशिया में एक जगह है, उसी के नाम पे 1994 में बागोर गोल्स स्थापित किए गए, जिसमें कहा गया कि फ्री और ओपन ट्रेड होगा, एशिया पैसिफिक में इन्वेस्ट करना है, इंडस्ट्रियल इकोनॉमीज बनानी है 2010 तक, 2020 तक डेवलपिंग इकोनॉमीज में इन्वेस्ट करना है। अभी जो ASEAN की मीटिंग हुई, ASEAN का समिट हुआ, वो थाईलैंड बैंकॉक में हुआ। ये आप लोकेशन देख सकते हैं, बैंकॉक है थाईलैंड की राजधानी। थाईलैंड की अगर आप लोकेशन देखें तो गल्फ ऑफ थाईलैंड है। ये इस्थमस ऑफ क्रा है, यहीं पर क्रा नहर को निकालने की बात की जा रही थी पनामा लेक की तरह, जो कि काम चल रहा है। APEC का ये 2022 का समिट हुआ थाईलैंड में, जो कि 18 से 19 नवंबर तक हुआ, और इसका जो मोटो था वो था ओपन, कनेक्ट और बैलेंस। ओपन, कनेक्ट और बैलेंस। थाईलैंड में ये आयोजित किया गया। इस समिट में जो बाइडन उपस्थित नहीं हो पाए बिकॉज ऑफ उनकी जो ग्रांड डॉटर की मैरिज थी उस वजह से, और इसलिए इस समिट में उपस्थित हुई कमला हैरिस, जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं यूएसए की, इनकी उपस्थिति हुई। APEC समिट में कंडेम किया गया यूक्रेन वॉर को, और साथ में कहा गया कि ट्रेड को शुरू किया जाना चाहिए, किसी भी तरीके की वॉर समस्या का समाधान नहीं है, पीस की बात की गई। इसी में समिट में ब्लिंकन के द्वारा कहा गया कि यूक्रेन के बाहर के जो कॉन्सिक्वेंसेज होंगे ये की फोकस होंगे APEC के, कि यूक्रेन वार के बाद जो कॉन्सिक्वेंसेज है सब चीज़ों में, इकोनॉमी में लेके, सिक्योरिटी में लेके, energy crisis, food crisis, supply chain को लेके, उन कॉन्सिक्वेंसेज को फोकस में रखा जाएगा APEC में, उसी पे चर्चा की जाएगी। इसी समिट में चाइना के द्वारा कहा गया, जी जिनपिंग के द्वारा, कि एशिया पैसिफिक किसी का no one background, Asia Pacific is no one's background backyard, और किसी भी बिग पावर को, बिग पावर का कंटेस्ट नहीं होना चाहिए एशिया पैसिफिक में। उनका सीधा सीधा अपेक्ष यूएसए की तरफ था। इसी समिट में कहा गया कमला हैरिस के द्वारा, जो कि चाइना का नाम लिए बगैर कहा गया कि US is here to stay, कि यूएस यहीं पर रहने वाला है। उनका कहना था कि यूएस का प्रोफाउंड स्टेक है रीजन में, और साथ ही यूएस के अपने एक इंटरेस्ट हैं, यूएस ताइवान को, जापान, साउथ कोरिया इनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, और ऐसे में इन देशों की सिक्योरिटी के लिए यूएस जिम्मेदार है। ऐसे में यूएस के प्रोफाउंड स्टेक हैं इस पर्टिकुलर रीजन में, और US is here to stay.
इसी समिट में ताइवान के मुद्दे को उठाया गया जेसिंडा अर्डर्न के द्वारा, जो कि न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा शी जिनपिंग के साथ इनका साथ Discussion हुआ इनका। और इसी के अलावा चाइना के शी जिनपिंग और जापान के फ्यूमियो किशिदा प्रधानमंत्री के, इनकी first face to face talk हुई, क्योंकि जापान और चाइना के जो रिलेशन है वो भी इतने खास नहीं है। और नॉर्थ कोरिया के द्वारा जब से एग्रेसिव स्टैंड अपनाया गया है उसके बाद से चीज़ें काफ़ी बिगड़ गई हैं। इसी में कमला हैरिस ने कंडेम किया, क्योंकि इसी APEC समिट के दौरान नॉर्थ कोरिया के द्वारा मिसाइल लॉन्च किया गया, जिसको कंडेम किया कमला हैरिस के द्वारा। इस तरह से APEC की समिट कंप्लीट हुई। नेक्स्ट जो समिट हुई थी वो हुई थी COP 27, जो कि इजिप्ट में हुई थी। अगर आप इजिप्ट की लोकेशन देखें तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इजिप्ट में निकलती है, लेक नासेर है और ये नील नदी है जो नील डेल्टा बनाती है यहाँ पर, केरो राजधानी है। ये सिनाई पेनिनसुला है, सिनाई पेनिनसुला पर यहाँ पर है शर्म अल शेख। शर्म अल शेख में ये इजिप्ट हुई, इजिप्ट में 2022 में COP 27 की मीटिंग हुई। COP 27 की अगर हम बात करें, ये शर्म अल शेख देख सकते हैं, शर्म अल शेख, शर्म अल शेख रेड सी, ये गल्फ ऑफ सुएज है, यहीं पे सुएज कैनाल है जो कि पोर्ट सुएज से लेके पोर्ट सईद तक ये सुएज कैनाल है। ये शर्म अल शेख, शर्म अल शेख में ये मीटिंग हुई 1979 में। पहली जो वर्ल्ड क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसके बाद से चीज़ें काफ़ी सुधरी। 1988 में आईपीसीसी की स्थापना होती है और 1990 में सेकेंड वर्ल्ड क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस होती है। और इसी के बाद आगे का रास्ता निकलता है 1992 का, जहां पर होती है रियो समिट, जिसको अर्थ समिट भी बोलते हैं, जो कि रियो डी जेनेरियो में हुई थी ब्राजील में 1992 में। और इसी में स्थापना होती है यूएनएफसीसी की, जिसका सेक्रेटरीट है बॉन जर्मनी में। और इसी की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के रूप में मीटिंग होती है हर साल। उसी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की पहली मीटिंग हुई थी 1995 में, 1992 में रियो समिट हुआ, 1994 में यूएनएफसीसी बना और 1995 से कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग होना शुरू हुई, जो कि पहली मीटिंग हुई थी बर्लिन जर्मनी में। उसके बाद COP 21, COP 21 की जो मीटिंग हुई थी वो हुई थी पेरिस में। यहाँ पे पेरिस गोल्स की बात की गई, जिसमें कहा था कि वर्ल्ड टेम्परेचर को 2 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर नहीं जाने देना चाहिए और हर हालत में वन पॉइंट फाइव डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे ही रखना प्री इंडस्ट्रियल लेवल से। इसी COP twenty, COP conference of parties की 27वीं जो मीटिंग है COP 27, ये होती है शर्म अल शेख इजिप्ट में। और इस मीटिंग में सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात थी वो सस्टेनेबल मार्केट इनिशिएटिव की बात की गई, जिसमें कहा गया कि जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कंपनीज हैं जो कि क्लाइमेट फ्रेंडली हैं, और ये एस्टेब्लिश किया गया था किंग चार्ल्स थर्ड के द्वारा, जिसमें रिपोर्ट दी गई कि रीजनरेटिव जो एग्रीकल्चर है, रीजनरेटिव एग्रीकल्चर है, इसको प्रमोट किया जाना चाहिए, इसको बढ़ाना बढ़ाया जाना चाहिए, ताकि जो फास्ट ट्रांसफॉर्मेशन रेट है, इसको पाया जा सके। साथ ही इस पर Discussion हुआ कोऑपरेशन और फैसिलिटेशन को लेके। आईपीसीसी की जो रिपोर्ट है 2021 की, उसमें कहा गया है कि अफ्रीका जो है मोस्ट वल्नरेबल है क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट को लेके, और इसी के तहत हिस्टोरिक डिसीजन हुआ लॉस एंड डैमेज फंड को लेके। लॉस और डैमेज फंड अगर आप देखें तो पेरिस समिट के टाइप से चला आ रहा है, उससे पहले से चला आ रहा है, जिसमें कहा गया था कि जो डेवलप कंट्रीज हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेंगे, कुछ फंड ट्रांसफर करेंगे, ताकि वो भी अपने जो गोल्स हैं उनको पूरा कर सके। और साथ ही क्लाइमेट चेंज का या क्लाइमेट के इफेक्ट का जो पूरा दारोमदार है वो डेवलपिंग कंट्रीज पे नहीं है, क्योंकि डेवलप कंट्रीज का ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है इसको खराब करने में, ऐसे में उनकी जिम्मेदारी ज़्यादा बनती है। Common but common but differentiate responsibility की बात जो पहले से की जा रही थी, इसी के तहत लॉस एंड डैमेज फंड जो कि शुरू कर दिया गया। और ये फाइनली एक हिस्टोरिक डिसीजन इसलिए था क्योंकि ये फाइनेंशियल स्ट्रक्चर सेट तो किया गया, लेकिन अभी COP ट्वेंटी एट में बोला गया है कि COP ट्वेंटी एट जो कि 2023 में दुबई में होने वाला है, इसमें इसका जो फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है उसको सेटअप किया जाएगा। इसमें भी अभी काफ़ी समस्या है क्योंकि ईयू के द्वारा कहा गया है कि हम सपोर्ट करेंगे केवल वल्नरेबल कंट्रीज को, लेकिन वल्नरेबल कंट्रीज किसे माना जाएगा इसकी कोई डिफाइनेशन अभी तक नहीं है ये। साथ ही क्लाइमेट जो फाइनेंसिंग की बात पहले की जा रही थी कि 100 बिलियन डॉलर की क्लाइमेट फाइनेंसिंग की जाएगी डेवलप कंट्रीज के द्वारा पर ईयर, उस पर भी कोई Discussion अभी तक नहीं हुआ है। ये लॉन्ग डिलेड प्रॉमिस था जो काफ़ी समय से डिलेड ही है। इंडिया के द्वारा जो नेट जीरो स्ट्रेटजी है उसको रखा गया है कि हमारी नेट जीरो स्ट्रेटजी है 2070 तक। साथ ही इंडिया ने वेलकम किया लॉस और डैमेज फंड को लेके कि वर्ल्ड ने काफ़ी वेट किया है इसको लेके, और साथ में ये बनता है तो अच्छी बात है, इसका फाइनेंशियल स्ट्रक्चर अगले साल तक तय हो जाएगा। COP ट्वेंटी सिक्स में एक बार को जो फॉसिल फ्यूल्स हैं इनको कंप्लीट फेज आउट करने की बात की गई थी, लेकिन COP ट्वेंटी सेवन में बात की गई है केवल कोल को फेज आउट करने की, कि कोल को खत्म करना है, सारे फॉसिल फ्यूल्स की कोई बात नहीं कही, नहीं की गई है। तो ऐसे में ये COP ट्वेंटी सेवन इस अवधारणा को आगे लेके गया है या पीछे लेके आया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है देखना। लॉस एंड डैमेज फंड बना दिया गया है, ये इंपॉर्टेंट Discussion हुआ था। शर्म अल शेख की अगर हम बात करें तो लोकेशन देख लें तो ये शर्म अल शेख यहाँ पर है, इसको सिटी ऑफ पीस भी बोला जाता है रेड सी पे। और ये 1982 में सिटी ऑफ पीस बोला गया। 1982 से पहले इस पर इजराइल का कब्जा था, जब इजराइल की वॉर हुई थी 1967 में, जो सिक्स डेज वॉर हुई थी, उससे पहले भी 1955 में भी, 52 में भी इजराइल ने इस पर कब्जा किया था, लेकिन 55 में वापस कर दिया गया था इजिप्ट को। 1967 में जो सिक्स डे वॉर हुई उसके बाद इजराइल ने इस पर दोबारा कब्जा किया और फाइनली 1979 में इसे दिया गया इजिप्ट को, और 1982 में इसे सिटी ऑफ पीस कहा गया, क्योंकि कई सारे जो पीस प्रपोजल्स हैं, कमिटमेंट्स हैं, इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन है वो यहीं पे शर्म अल शेख में होते हैं। और शर्म अल शेख की आप लोकेशन ये देख ही सकते हैं, सिनाई पेनिनसुला है ये, यहाँ पर शर्म शेख अवस्थित है। फाइनल जो न्यूज़ है वो है FIFA को लेके। FIFA का वर्ल्ड कप अभी शुरू हुआ है। FIFA की अगर बात करें तो FIFA का मतलब है federation international de football association, जो कि फ्रेंच भाषा में है। FIFA की स्थापना हुई थी 1904 में और उसका जो हेडक्वार्टर है वो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। और मेंस वर्ल्ड कप जो शुरू हुआ था, मेंस वर्ल्ड कप ये शुरू हुआ था 1930 से और वुमेन्स वर्ल्ड कप शुरू हुआ उन्नीस सौ इक्यानवे से, 1991 से। FIFA ऑलरेडी मेंबर है इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन बोर्ड का, इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन बोर्ड का, जो कि 1886 में स्थापित हुआ था। और ये मेनली जो लोज हैं, जिन नियमों के तहत फुटबॉल खेला जाता है, गेम के जो लोज हैं और सारी जो चीज़ें हैं, इनको निर्धारित करने का काम है I F A B का, इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन बोर्ड का। और FIFA भी इसका एक मेंबर है। लेकिन FIFA के द्वारा मेंस वर्ल्ड कप और वुमेन्स वर्ल्ड कप और काफ़ी अन्य टूर्नामेंट आयोजित किए जाते हैं। FIFA वर्ल्ड कप अभी आयोजित किया गया कतर में 2022 में। कतर की अगर आप लोकेशन देखें तो ये कतर की लोकेशन है, यहीं पर है बहरीन, ये कतर है पर्शियन गल्फ में। और कतर में आयोजित किया गया है दोहा में, मेनली दोहा और दोहा के आसपास कई सारे स्टेडियम बनाए गए, 9 या 10 स्टेडियम बनाए गए हैं जहाँ पे ये आयोजित किया जा रहा है। भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़, ये भी FIFA कतर पहुँचते हैं क्योंकि इनको इनवाइट किया गया था कतर के क्राउन प्रिंस के द्वारा, और ये वहाँ पे कई वर्ल्ड लीडर्स से मिलते हैं फाइनली। इस तरह से इस पर्टिकुलर वीडियो में हमने Discussion करे G twenty के बारे में, ASEAN के बारे में, APEC के बारे में, COP twenty seven के बारे में और FIFA के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जुड़े रहिए Unlock GS Academy से। बहुत बहुत धन्यवाद।